आज का हमारा पैटर्न है ये वाला। तो इसमें टोटल फाइव रोज हैं। फर्स्ट रो में फाइव कॉलम तक वैल्यू प्रिंट हो रही है, सेकंड रो में फोर कॉलम तक वैल्यू प्रिंट हो रही है, थर्ड रो में थ्री कॉलम तक वैल्यू प्रिंट हो रही है, एंड सो ऑन। तो इसको अब हम अब हम प्रोग्राम से समझेंगे। एक फॉर लूप रो के लिए, for J is equal to में फाइव, फाइव इसलिए क्योंकि फर्स्ट रो में फाइव कॉलम तक वैल्यू प्रिंट हो रही है, इसलिए five. J greater than equal to में आई, ये मैंने क्यों लिखा अभी आपको मैं इसे बताता हूँ। J minus minus print F star और न्यू लाइन के लिए बैकस्लैश एन। तो सबसे पहले आई के लिए होगी वन, अब जे के लिए होगी फाइव, और इस लूप को मैंने पांच बार चलाना है ताकि पांच बार स्टार प्रिंट होए। तो इसलिए हम क्या करेंगे, जे की वैल्यू वन कर देंगे तो पांच बार स्टार प्रिंट हो जाएगा। तो अगली बार आई की हो जाएगी टू, तो हम यहाँ पे कर देंगे जे की जे की वैल्यू फाइव से इनिशियलाइज कर देंगे और J greater than equal to में टू, तो टू कर दिया, टू लिख दिया हमने यहाँ पे। नेक्स्ट टाइम I की हो जाएगी थ्री, तो J greater than equal to में थ्री। तो इससे हमको ये पता चलता है कि जो जे की वैल्यू है वो आई पे डिपेंड करती है, इसलिए हमने कंडीशन आई J greater than equal to में आई। तो हमारा पैटर्न हो गया रेडी। तो बिल्कुल सही आ रहा है हमारा पैटर्न ये। अब इस पैटर्न को करने के और भी कई तरीके हैं। तो सबसे बेस्ट मेथड तो यही वाला है कि मतलब हमने ये देखा यहाँ पे कि फर्स्ट रो में फाइव कॉलम है, पहले तो हमने देखा कि पांच रोज है तो हमने पांच रो के लिए लूप चला दिया। सेकंड हमने ये किया कि फर्स्ट रो में फाइव कॉलम है तो जे की जे की इनिशियलाइज कर दी फाइव फाइव तक। तो फिर हमने देखा कि ये पांच बार चलाना है तो अब आई में वैल्यू वन थी तो हमने J greater than equal to में आई लिख दिया। तो अभी तक हम ये कर रहे थे। अब हम एक हमारे पास एक और तरीका है, जे is equal to में I six minus J is equal to में वन, सिक्स माइनस का आई जे प्लस प्लस। इससे क्या होगा, आई की वैल्यू होगी वन। अब जे की वैल्यू जो है वन से इनिशियलाइज होगी और J less than equal to में सिक्स माइनस का आई, आई में वैल्यू है वन, तो जे की वैल्यू होगी फाइव।
तो अब इससे पाँच बार स्टार पेंट हो जाएगा। जे इक्वल टू में one one less than equal to में फाइव कंडीशन होगी ट्रू तो अगली बार two two less than equal to में फाइव कंडीशन होगी ट्रू फिर से स्टार पेंट हो जाएगा, ऐसे थ्री फोर फाइव तक। अगली बार आई की वैल्यू होगी टू जे इक्वल टू में वन से इनिशियलाइज हो गई, होगी value J less than equal to में सिक्स माइनस का आई आई में वैल्यू है टू मतलब फोर तक। अब ये लूप चलेगा चार बार तो चार बार स्टार पेंट हो जाएगा। ऐसे अगली बार आई की वैल्यू थ्री जे की वैल्यू थ्री तक। सिक्स माइनस का I three हो जाएगी वैल्यू और J less than equal to में थ्री हो जाएगा। और जे की वैल्यू इनिशियलाइज है वन से तो तीन बार लूप चलेगा और तीन बार स्टार पेंट हो जाएगा। तो हमारा पैटर्न हो गया रेडी बिल्कुल सही पैटर्न आ रहा है हमारा। एक तरीका और भी है जे इक्वल टू में I J less than equal to में फाइव इससे क्या होगा? जे की वैल्यू इनिशियलाइज हो जाएगी आई से। अभी आई में वैल्यू है वन जे की वैल्यू होगी one one less than equal to five condition होगी ट्रू तो ये लूप पाँच बार चल जाएगा और पाँच बार स्टार पेंट हो जाएगा। अगली बार वैल्यू हो जाएगी। अब जो मैंने ये बाहर वैल्यू लिखी है, ये इनिशियलाइज हो रही है वैल्यू जे की, वो लिखी है मैंने। और इससे पहले कंडीशन के लिए लिख रहा था मैं यहाँ पे। अगली बार आई की वैल्यू हो जाएगी टू जे की वैल्यू इनिशियलाइज हो जाएगी टू से और जे लेस देन टू फाइव तो ये लूप चल जाएगा चार बार। अगली बार आई की वैल्यू हो जाएगी सॉरी हमें टू लिखना भूल गया था पहले, अब थ्री हो जाएगी वैल्यू तो जे is to में three three less than to में फाइव तीन बार लूप चल जाएगा और तीन बार स्टार पेंट हो जाएगा। तो हमारा पैटर्न हो गया रेडी तो हमारा पैटर्न आ गया ये वाला। अब इसके एक तरीका और भी है कि जैसे हम अभी रो को काउंट कर रहे हैं, इस तरीके से काउंट कर रहे हैं one two three four five तो हम इसको ऐसे भी काउंट कर सकते हैं five four three two one तो इसका एक तरीका और ये भी है I is to में five I greater than equal to में वन आई माइनस माइनस अब हमको चलाना है, पाँच बार लूप चलाना है तो हम जे क्यू इनिशियलाइज कर देंगे वन से, क्योंकि हमको यहाँ क्योंकि हमको जहाँ जे लिखा है ये कंडीशन में यहाँ पे वन चाहिए तो जे क्यू इनिशियलाइज होगी वन से। One less than equal to में फाइव कंडीशन होगी ट्रू और यहाँ पे आई हो जाएगा अब। आई में भी वैल्यू है फाइव जे प्लस प्लस अभी इसको मैं समझाता हूँ आपको। आई की वैल्यू होगी वन जे की वैल्यू होगी वन से इनिशियलाइज होगी और कंडीशन होगी J less than equal to में फाइव तो पाँच बार लूप चल जाएगा। पाँच बार स्टार प्रिंट हो जाएगा। अगली बार आई की वैल्यू हो जाएगी two J less than equal to में फोर सॉरी आई की वैल्यू फोर हो जाएगी यहाँ पे। और यहाँ पे फाइव है। J less than equal to में आई मतलब फोर तक। चार बार चलेगी वैल्यूज़ मतलब फोर लूप चार बार चलेगा। चार बार स्टार प्रिंट हो जाएगा। अगली बार वैल्यू हो जाएगी थ्री लूप चलेगा तीन बार। तो ऐसी आगे वैल्यू कंटिन्यू हो जाएगी। तुम्हारा पैटर्न हो गया रेडी बिल्कुल सही आ रहा हमारा पैटर्न ये वाला। अब हम इसी इसी के बेस पे और पैटर्न बनाएँगे अब। लेकिन सबसे बेस्ट मेथड वही था जो पहले वाला था। तो मैं वही मेथड लगा रहा हूँ एक बारी अब। पहले मैं आपको पैटर्न बताता हूँ कौन सा बनाना है अब। ये पैटर्न है हमारा अब। तो मैंने क्या किया? आई की वैल्यू वन से चलाई लेस देन इक्वल टू में फाइव आई प्लस प्लस तो पहली रो में पाँच वैल्यू प्रिंट हो रही है तो जे की value five J greater than equal to में आई जे माइनस माइनस तो अब हमें स्टार प्रिंट नहीं कराना वन वैल्यू प्रिंट करानी है। तो इसके लिए एक्स्ट्रा वेरिएबल लेना पड़ेगा। अगर मैं आई की वैल्यू यहाँ पे मैं वैल्यू दे दूँ आई की तो पहली रो में हमको मिलेगा वन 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 पाँच बार वन अगली रो में मिलेगा चार बार चार, उसके अगली रो में थ्री बार थ्री तो ये गलत हो जाएगा। और अगर मैं जे की वैल्यू प्रिंट करा दूँ तो हमको वैल्यू मिलेगी five four three two one तो हमको ये भी नहीं चाहिए तो हम एक वैल्यू ले लेंगे, एक वेरिएबल ले लेते हैं के जिसकी हमने वैल्यू इनिशियलाइज कर दी वन से लूप के अंदर फॉर लूप के अंदर। जब भी लूप स्टार्ट हो के की वैल्यू हो जाए वन और अब के की वैल्यू प्रिंट करा रहे हैं हम यहाँ पे। उसके बाद के में इंक्रीमेंट के में इंक्रीमेंट वाला पैटर्न मैंने आपको पहले भी करा रखा है तो अब वो वाला ट्यूटोरियल पहले देख लेना। तो एक बार मैं इसको ड्राई रन कर लेता हूँ।
हाँ हमारा पैटर्न हो गया रेडी। ये कह रहा है कि के में वैल्यू इंक्रीमेंट, दोबारा देखते हैं मैसेज, टर्मिनेटर नहीं लगा रखा हमने, वो कॉलम लगा दिया हमने, तो हमारा पैटर्न बिल्कुल सही आ रहा है। अगला पैटर्न है हमारा ये वाला। इन पैटर्न को कर, प्रिंट कराने के वही तरीके पहले वाले वो भी हो सकते हैं जो हमने पहले चार तरीके मैंने को बताए हैं फर्स्ट पैटर्न के लिए, इसमें भी वही लग सकते हैं चारों तरीके। तो उसमें वैल्यू प्रिंट हो रही है, हमको के वेरिएबल लेने की जरूरत नहीं है इसमें। इसमें जे की वैल्यू प्रिंट हो रही है। अब मुझे कैसे पता था कि जे की वैल्यू प्रिंट हो रही है? मैंने देखा कि जे की वैल्यू इनिशियलाइज हो रखी है फाइव से और वैल्यू जा रही है वन तक, तो इसमें भी यही हो रखा है, फाइव से वैल्यू चल रही है और वन तक जा रही है, अगली बार टू तक, तो जे हमारा टू पे रुक जाएगा। तो हमारा पैटर्न आ गया ये वाला प्रिंट होके। अगर अब ये वाला पैटर्न होता तो हम क्या करते, जो मैं बना रहा हूँ अभी, अगर हमारा ये पैटर्न होता तो, तो हम क्या करते? अगर हो सके तो आप खुद सॉल्व कीजिए वीडियो को पॉज करके। अभी मैं कंटिन्यू करूँ इस पैटर्न को। अगर मैं वैल्यू जे की वैल्यू प्रिंट कराऊंगा तो मेरे को पैटर्न मिलेगा five four three two one, next row में मिलेगा फाइव फोर थ्री टू, उसके नेक्स्ट रो में मिलेगा five four three two, sorry five four three तक। तो आई की वैल्यू तो आई की वैल्यू से भी आंसर नहीं मिलेगा, जे की वैल्यू से भी आंसर नहीं मिलेगा, तो हमको एक एक्स्ट्रा वेरिएबल लेना पड़ेगा के, और हम के में वैल्यू ले लेंगे के is equal to में सिक्स माइनस का आई, सिक्स माइनस का आई मतलब वैल्यू होगी फाइव, हमने वैल्यू प्रिंट कर दी के की, के माइनस माइनस। तो अब हमारा ये पैटर्न भी रेडी होगा। ये पैटर्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये वाला, तो हमारा आंसर आ गया ये वाला। अब हमारा अगला पैटर्न है ये तीन पैटर्न आपके होमवर्क के लिए ये एक पैटर्न, ये एक पैटर्न और ये वाला पैटर्न। इस पैटर्न में स्पेस नहीं आएगा। ये जो टेन इलेवन है ना ये, इसमें दो डिजिट आ रहे हैं, इसलिए स्पेस मैंने दे रखा है, आपको स्पेस नहीं देना। तो यहाँ पे हमारा ट्यूटोरियल होता है कंप्लीट। अगर आपको ट्यूटोरियल पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों से शेयर करना और पेज को सब्सक्राइब करना। Thank you.